अबे यार भाई फीवर हो रखा है इतनी ज़ोर से, खड़ा भी नहीं हुआ यार, ना चीख पाऊँगा ना लंबा बोल पाऊँगा, शॉर्ट में बताऊँगा। करें शुरू? पसीने देख रहे हो, ऊपर से खांसी और रोकनी पड़ेगी, खांसी आ रही है इतनी ज़ोर से। <clears throat> कैसे रोकूँगा खांसी मैं? मैं तो रेडी हूँ। या अल्लाह, छुट्टी भी नहीं देते जनता मुझे। शुरू करूँ? सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूं रज़ा और आप देख रहे हैं दोस्तों razagraphy. दोस्तों आपको ये पता होगा कि पुतिन को यानी रूस के राष्ट्रपति को कातिल, हथियारा कहा था किसने? america के राष्ट्रपति biden ने। जी हाँ दोस्तों, और कई बातें कही थी, लेकिन शॉर्ट में सुन लीजिए, तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है। मामला यह है कि पत्रकार के सवाल करने पर biden ने रूस के प्रेसिडेंट को कातिल, हत्यारा कह दिया था। बहुत सारी बातों के बीच में हत्यारा तो कहा ही, हत्यारा कहने के बाद उन्होंने ये भी कहा कि चुनाव में पुतिन ने हेरफेर करवाया है और उसकी सज़ा उन्हें जल्द मिलेगी, उनको ये भुगतना पड़ेगा। दोस्तों सारी बातें तो एक तरफ थी, लेकिन पुतिन को डायरेक्ट हत्यारा कहने पर पूरे ही दुनिया में बवाल खड़ा हो गया। इसके बाद russia ने अपने एम्बेसडर को america से वापस बुला लिया। हालांकि अभी ये क्लियर नहीं किया है कि परमानेंटली बुलाया है या फिर वापस जाएंगे या बात करने के लिए बुलाया है, लेकिन अभी तक हमारे पास दो रिपोर्ट जो आई हैं उसके मुताबिक बात करने के लिए अपने नेता को वापस बुलाया है। दोस्तों अब इस पर बयान पुतिन का बड़ा सख्त आ गया है। पुतिन ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि एक बचपन की कहावत है, वो कहावत बेकार नहीं है, वो कहावत किसी सत्य और तथ्य पर आधारित है। और कहावत वो ये है कि जो जैसा होता है दूसरे को वैसा ही समझता है। इसके पीछे उन्होंने साइंस का भी सहारा लिया और कहा कि इसके पीछे एक साइंस है, इसके पीछे एक सच्चाई है कि जो जैसा होता है वो उम्मीद करता है और सामने वाले में अपने ही गुण देखने की कोशिश करता है। लिहाजा 78 साल के biden की सेहत के लिए मैं दुआ करता हूं और ये मैं मजाक में नहीं बोल रहा हूं, ये मैं सीरियस नोट पर कह रहा हूं। ये पूरा बयान किसने दिया? रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने दिया। ये बयान अब बहुत बड़े लेवल पर ट्रेंड कर रहा है। साफ साफ जोरदार तमाचा ये biden के मुंह पर है और पुतिन ने यहाँ पर क्लियर कर दिया है कि हम america के साथ काम करना बंद नहीं करेंगे, लेकिन हम ऐसा कोई भी काम नहीं करना चाहते और america को भी नहीं करना चाहिए जिससे हालात ऐसे बन जाएं और हम दोनों इतने दूर हो जाएं कि वापस आने का कोई रास्ता ही ना हो। दोस्तों मैं बता दूं, russia पर पाबंदी लगाने की लगातार america कोशिश कर रहा है और दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि रूस एक बहुत बड़ी ताकत बनके उभर रहा है। इसी बीच आड़े टेढ़े बयान अब biden बिल्कुल ट्रंप की तरह देना शुरू कर चुके हैं, जिस पर पुतिन ने जोरदार तमाचा मार दिया है। इस पूरी रिपोर्ट पर आपका क्या कहना है नीचे comment जरूर कीजिएगा और भैया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। जय हिंद।